हेलो लर्नर्स, कैसे हो आप लोग? मैं मोमिता और इस चैनल पे हम पढ़ते हैं environment के बारे में और जो डेली environmental updates रहता है ये वाला सेक्शन, तो यहाँ पे हम रिसेंट एनवायरमेंटल न्यूज़ेस, facts और इश्यूज़ या प्रॉब्लम्स जो भी हो, रिसेंट environmental updates देखते हैं। जो जहाँ कहाँ से देखते हैं, Times of India, the Hindu, Science Daily, Down to Earth और बहुत सारे environment related जर्नल्स होते हैं, न्यूज़पेपर्स होते हैं, facts होते हैं, वहाँ से देखते हैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट sources से। तो देखते हैं आज हमारे पास क्या क्या अपडेट है। Don't worry, ज़्यादा नहीं है। पोलर बियर किस किस को पसंद नहीं है, हाथ उठाइए। ये सबको पसंद आता है। पोलर बियर को हम स्पेशली कहाँ देखते हैं? कैलेंडर में या फिर किसी, जब स्पेशली जब क्लाइमेट चेंज वाली बात आती है तो वहाँ पे पोलर बियर की फ़ोटोज़ ज़रूर रहती है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज का सबसे ज़्यादा इफेक्ट शायद इन्हीं पे पड़ता है। और इसी कारण देखा जा रहा है कि इस ईयर के एंड तक, इस सॉरी इस सेंचुरी के एंड तक ये पोलर बियर ख़त्म होने वाले हैं। क्यों? स्टार्वेशन से, भूख से। ये पोलर बियर जो है वो स्पेशली किस स्पीसीज पे डिपेंड करते हैं, उनका फूड सोर्स क्या है, शेल जो है वो स्पेशली उन पे डिपेंड करते हैं, वही उनका स्पेस स्पेशल या मेन फूड सोर्स है। पर क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग के वजह से, टेम्परेचर हाई होने के वजह से ये जो आइस डिग्रेड हो रहा है, इसके वजह से उनको ये फूड फाइंड करने में बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है और इसी कारण वो धीरे धीरे लोकलाइड में आ रहा है और वहाँ से उनको ये फूड नहीं मिल रहा है, तो उस भूख से और स्टार्वेशन से ये धीरे धीरे ख़त्म होने वाले हैं। देखा गया है, एक डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की एक रिपोर्ट है, क्योंकि हम वहाँ जाके तो हर एक को नहीं काउंट कर सकते, तो ये एस्टिमेटेड एक काउंटिंग है कि फ़िलहाल जो पोलर बियर की uh, संख्या है वो है twenty two thousand to thirty one thousand और इससे ज़्यादा नहीं है। और पहले बहुत हुआ करते थे, पर अभी ये इसीलिए ये जो स्पीसीज है पोलर बियर के, वो आर्कटिक रीजन के कहा जाए तो शान थे, पर ये वल्नरेबल हो गया है अब। और मुझे नहीं पता आप लोगों ने वो फ़ोटोज़ देखी है या नहीं, पोलर बियर की नॉर्मल जो फ़ोटो देखते हैं बहुत फ्लफ़ी, क्यूट और आ, अच्छे लगते हैं, पर मैं एक फ़ोटो देखी थी जहाँ पे वो पोलर बियर एक कूड़ेदान में आके या फिर गार्बेज की जगह से खाना ढूंढ रहा है और आ, उसका सिचुएशन ऐसा है कि उस उसे देख के पता चलता है कि उसकी हालत बहुत ख़राब है। मतलब जो फ्लफ़ी उसकी जैसे फ़ोटोज़ हम देखते हैं उससे आधा हो गया है, बहुत उनके फर्स बहुत वाइट होते हैं और वो पूरा काला हो चुका है, उनकी हालत ख़राब है। एक न्यूज़ ये भी आई थी कि पोलर बियर इतना ज़्यादा they are starving कि अपने बच्चों को ही खुद खा रहे हैं भूख के मारे। तो ऐसे ही चलता रहेगा तो ऑब्वियसली ये पोलर बियर जो स्पीसीज है वो इस सेंचुरी के एंड तक तो ख़त्म हो जाने वाले हैं। और मेन रीज़न क्या है, एक लाइन में बताया जाए तो वो है ग्लोबल वार्मिंग। तो ये कम नहीं होगा तो धीरे धीरे करके हम हर एक स्पीसीज को खोने वाले हैं। तो यही न्यूज़ था।
आई होप कि हम अपने एंड में कुछ कर पाए ताकि ये चीज़ें थोड़ा बहुत कम हो जाए और हम इस एक स्पीसीज़ को बचा पाए, इस स्पीसीज़ को बचा पाए। I don't know. दूसरा न्यूज़ है, एक अच्छी न्यूज़ कह सकते हैं कि प्लास्टिक वेस्ट, प्लास्टिक पोल्यूशन में पहले भी एक अपडेट वाली सेक्शन में बताई थी कि प्लास्टिक वेस्ट पे बहुत हर रोज़ कुछ ना कुछ updates मिलती रहेगी, क्योंकि ये पोल्यूशन सबसे ज़्यादा है और पूरे environment सिस्टम के लिए ये प्लास्टिक सबसे ज़्यादा हार्मफुल है, क्योंकि ये वाटर को भी डिग्रेड डिस्ट्रॉय कर रहा है, ये सॉइल को भी डिस्ट्रॉय कर रहा है, हर पूरे इकोसिस्टम को डिस्ट्रॉय कर रहा है। तो एक अच्छी न्यूज़ ये है कि एक सिंगापुर बेस्ड एनजीओ है जिसका नाम है alliance to end plastic waste, वो इंडिया पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कितना अमाउंट दिया हुआ है, अ, तो वहाँ पे इन्वेस्ट करके वो अगले पाँच साल तक प्लास्टिक पोल्यूशन, प्लास्टिक वेस्ट को कम करने की कोशिश कर रहे हैं। आई होप ये इन्वेस्टमेंट काम आए और आगे जाके हमारा प्लास्टिक पोल्यूशन थोड़ा कम हो पाए और हम भी अपने एंड से पूरे कोशिश करेंगे। हर कोई अगर अपने एंड से थोड़ा-थोड़ा करके भी कोशिश करेंगे तो ऑब्वियसली ये प्लास्टिक पोल्यूशन एक दिन कम हो पाएगा, पर अगर कोशिश करेंगे तो। और ये जो इन्वेस्टमेंट की बात हुई है वो आई थी वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे जो 28 जुलाई को होता है, उसी दिन ये अनाउंस हुआ था। और आप लोगों को ये भी याद रखना है, अगर एमसीक्यू के तौर पे देखें या फिर क्वेश्चंस के तौर पे देखें कि world nature conservation day 28 जुलाई को आता है, ये भी नोट कर लेना। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं, sixth BRICS environmental minister meeting जो कब हुई थी, थर्टीथ, थर्टीएथ जुलाई को हुआ था। और uh, इस क्योंकि ये कोरोना टाइम है, यहाँ पे इस टाइम पे तो फिज़िकली मीट करना पॉसिबल नहीं है, तो वरना हर साल ये अ, कोई कंट्री में जाके या ऐसे कॉन्फ्रेंस बैठता है, पर ये वर्चुअली हुआ था जिसको मेन लीड किया था रशिया ने और इन इंडिया की तरफ से जो हमारे यूनियन एनवायरमेंटल मिनिस्टर है प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किए थे। और अ, इसमें बात हुई थी सस्टेनेबल डेवलपमेंट की। वैसे भी ये एनवायरमेंटल मिनिस्टर्स मीट जो होते हैं ब्रिक्स के, सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी इनका मेन गोल रहता है, तो उसी की बात हुई थी और भी अच्छे से किस तरह से इसे इम्प्रूव किया जाए, क्या-क्या पॉइंट काम किया जाए, तो यही सारी बातें इस मीटिंग में हुई थी। अब आप लोगों के लिए एक सवाल है, ये जो ब्रिक्स कंट्रीज़ है कौन से कौन से कंट्रीज़ के इनिशियल्स है, ये आ, कुछ कंट्रीज़ के इनिशियल्स है, इसके जो मेन पांच कंट्री है उनके इनिशियल्स को मिला के ये ब्रिक्स बनते हैं, ब्रिक्स वर्ड जो है बना है। तो आप लोगों को comment सेक्शन में ये बताना है कि कौन से कौन से कंट्रीज़ है इसमें। तो चलिए आज के लिए ज़्यादा न्यूज़ नहीं था, इतना ही था आप लोगों के लिए। और बस अगर आपको ये चैनल पसंद आता है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ हाँ आप लोगों के लिए एक बात है, एक अगर आप में से कोई AGRICULTURE रिलेटेड पढ़ाई कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं, UPSC मेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो एक चैनल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, तो उस पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहाँ पे अच्छे से मेंस की प्रिपरेशन करवाई जा रही है AGRICULTURE पे, तो देख लीजिएगा और सब्सक्राइब करके उस चैनल को फॉलो कीजिएगा, आपकी प्रिपरेशन और अच्छी होगी। Thank you, best of luck.